आखिरकार पूरी सीरीज खत्म होने के बाद अब चर्चा कर सकते हैं कि ये एनिमे सीरीज कैसी रही, अच्छी या बुरी। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे platinum end anime series के बारे में। टोटल इसके अंदर 24 एपिसोड है और ये एक ही सीजन में खत्म हो जाती है। इसका सेकंड सीजन तो नहीं आएगा, जहां तक इसका एंडिंग जो दिखाई गई है उसके बिहाफ पे बात करूं तो। इससे पहले मैं दो वीडियोस बना चुका हूं, तो कोई ना, अब इसके अंदर भी बात कर ही लेते हैं कि इसकी कहानी कैसे है। देखो, जो गॉड है इसके अंदर दिखाए गए, यानी जो भगवान इसके अंदर दिखाए गए हैं, वो तेरह एंजल्स को धरती पे भेजते हैं और हर एंजल को एक इंसान चुनना होता है ताकि उसको भगवान बनाया जा सके। यानी वो तेरह एंजल्स तेरह इंसानों को चुनते हैं और उन तेरह इंसानों में से एक भगवान बनता है, यानी भगवान बनने की रेस चल रही है। एंड तेरह एपिसोड्स तक तो इसके अंदर ऐसा दिखाया जाता है कि यहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं, जो गॉड कैंडिडेट्स हैं, वो आपस में ही लड़ रहे हैं क्योंकि उनमें से किसी एक को भगवान बनना है। और यहाँ जो एंजल्स, तेरह एंजल्स जो भेजी गई हैं, इनके पास अपनी अपनी स्पेशल पावर्स है अकॉर्डिंग टू उनके रैंक के। मतलब जिनका रैंक ज़्यादा अच्छा है, जैसे स्पेशल रैंक है तो स्पेशल रैंक के पास जो एंजल है उसके पास काफ़ी ज़्यादा पावर है और उस वो पावर जो है वो अपने कैंडिडेट को दे सकते हैं। ये वाली बात क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये जो पावर वाला जो फैक्टर है इसके अंदर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इस एनिमे सीरीज के अंदर। और डिटेलिंग मुझे काफी अच्छी लगी, जो पावर को लेकर इसमें जो डिटेल हमारे सामने रखी जाती है वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आई। तो तेरह एपिसोड्स तक तो इस सीरीज में हमें सिर्फ और सिर्फ ये देखने को लगता है कि हाँ यार तेरह कैंडिडेट चुने गए हैं, इनमें से कोई मार दार कर मतलब लास्ट में जाकर कोई ना कोई यहाँ पर गॉड बन ही जाएगा। लेकिन तेरह एपिसोड के बाद जो एक प्रोफेसर जो कैंडिडेट होता है वो एक नजरिया सबके सामने रखता है कि भगवान ने ये तेरह एंजल्स धरती पे क्यों भेजी हैं, तेरह इंसानों को चुनने के लिए इसके पीछे रीजन क्या है। जो वो जिस तरीके से अपनी एक थ्योरी सबके सामने रखता है, तो उसके बाद ये सीरीज बहुत ज्यादा डार्क हो जाती है। स्टार्टिंग से डार्क होती है, लेकिन इन तेरह एपिसोड के बाद मैं कह सकता हूं कि बहुत डार्क होने वाली है। मुझे बहुत ज्यादा मजा आया लास्ट के इन तेरह एपिसोड में। और लास्ट का जो ट्वेंटी फोर्थ एपिसोड आता है भाई, वो तो एक अलग ही लेवल का चला जाता है। बिल्कुल भी आप इमेजिन ही नहीं कर सकते कि इस सीरीज का एंड किस तरीके से किया गया है। बहुत बढ़िया मुझे वो लगा। दरअसल इस सीरीज का सबसे बढ़िया पॉइंट मुझे ये लगा कि इसके अंदर जो डिबेट या जो सोच हमारे सामने रखी जाती है कि भगवान है या नहीं है, और भगवान के ऊपर कौन यकीन कर रहा है, कौन यकीन नहीं कर रहा है, और जो यकीन नहीं कर रहे हैं वो किस लिए यकीन नहीं कर रहे हैं, जिससे भगवान का अस्तित्व खतरे में आ गया। जिस तरीके की इसके अंदर बात रखी जाती है वो इस सीरीज को बहुत ज्यादा डार्क और सीरियस बना देती है। कसम से मुझे बहुत बढ़िया लगा जिस तरीके की थ्योरी जो है वो प्रोफेसर रखता है, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है तेरह एपिसोड होने के बाद। और इस सीरीज में जो कैरेक्टर्स हैं उनकी अपनी अपनी सोच है कि भाई वो खुश क्यों होना चाहते हैं अपनी लाइफ में, उनके लिए खुशी क्या मायने रखती है, या फिर कोई मरना भी चाहता है तो वो मरना क्यों चाहता है। ये जब अपनी सोच वो रखते हैं तो हमें ये सीरीज अपने से कनेक्ट कर लेती है।
ओवरऑल सीरीज हमें बहुत ज्यादा अच्छी लगती है। एक कमी जो मुझे इस सीरीज के अंदर लगी वो है करेक्टर डेवलपमेंट की। आ, हमें किसी करेक्टर की कहानी अच्छे से दिखाई नहीं गई है जिससे हम उससे बहुत बढ़िया से कनेक्ट हो पाए। लेकिन जैसे ही आप इसका ट्वेंटी फोर्थ एपिसोड देखते हो आपको लगता है यार करेक्टर डेवलपमेंट के लिए तो ये सीरीज बनाई ही नहीं गई है। मतलब वास्तव में वो ट्वेंटी फोर्थ एपिसोड दिल दहला देने वाला होता है। मुझे बहुत हिट किया वो एपिसोड। दिल से इच्छा तो कर रही है कि आप लोगों को वो चीज़ें बता दूं, बट नहीं, मैं नहीं बताना चाहूँगा वो। ये सीरीज जो है वो बच्चों के लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। मतलब इसे एडल्ट ही मतलब देखें, क्योंकि इसमें कोई एडल्ट सीन नहीं है, लेकिन जिसका जिस तरीके इसके अंदर कंटेंट दिखाया गया है वो काफ़ी ज़्यादा एक मैच्योर ऑडियंस डिजर्व करता है और बहुत बढ़िया एक सीरीज है। मैं डेफिनेटली कहूँगा कि आप जाके ये सीरीज देखें। ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर ही एपिसोड है इसके अंदर, और हर एपिसोड अगर आउटर इंट्रो हटाओ तो वही बीस इक्कीस मिनट का बच जाता है। तो टोटल टाइम कैलकुलेट कर लेना कितना आपको देना पड़ेगा। एनिमेशन के बिहाफ से बात करूँ तो हाँ ठीक है, एनिमेशन कहीं कहीं पर भी स्लो मोशन के तरीके से चीज़ें इसमें दिखाई गई हैं, वो बहुत अच्छी लगेंगी आप लोगों को। आ, मुझे लगा है कि इसके अंदर थोड़ा बहुत और डार्कनेस हमें करनी, मतलब इन मेकर्स को करनी चाहिए थी, जिससे और ज़्यादा इंपैक्टफुल हो सकती थी ये सीरीज। मेरी तरफ से इस एनिमे सीरीज को मैं देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने ये एनिमे सीरीज देखी है तो प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करना, और नहीं देखी तो एक बार एटलीस्ट एक बार तो ट्राई करके देखो। फर्स्ट फर्स्ट एपिसोड ही देख लेना, वो भी आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा डार्क लगेगा जिस तरीके की हमारे सामने रिप्रेजेंट किया जाता है। जो एक एंजल आती है, एक इंसान को मतलब लेके जाती है, बचाती है, बहुत कुछ छुपा है उस एपिसोड के अंदर। तो बस आज के लिए इतना रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।